बाघेश्वर धाम के विरोध में इस तरह अपनी मर्यादा भूल गए हैं बिहार सरकार के कुछ मंत्री लोग कि महिलाओं के खिलाफ एक ऐसी अभद्र टिप्पणी उन्होंने कर दिया है। एक बिहार सरकार के मंत्री महोदय हैं, महिलाओं के खिलाफ ऐसा एक अभद्र टिप्पणी कर दिया है कि जिसको सुन के आप दंग रह जाएंगे, आपके पैरों के नीचे से जमीन खिसक जाएगी। एक मंत्री, वो भी बिहार सरकार का मंत्री पद पर इतना गरिमामयी पोस्ट पर होने के बावजूद भी अगर बिहार सरकार का एक मंत्री महिलाओं को लेकर के इतना अभद्र तरीके से बात कर सकता है, इतना अभद्र तरीके का उदाहरण दे सकता है, इतना अभद्र बात का प्रयोग कर सकता है, सिर्फ और सिर्फ बाघेश्वर धाम के विरोध करने के लिए महिलाओं के बारे में इस तरह का अभद्र टिप्पणी कर देना और यह सोचना भी नहीं कि हम क्या बोल रहे हैं, कहाँ बोल रहे हैं, वोट की लालच में, किसी एक मुट्ठी भर लोगों को खुश करने की लालच में ये बिहार सरकार के कुछ ऐसे मंत्री हैं जिनका दिमागी संतुलन भी खो चुका है और हमें लगता है कि तत्काल उनकी गिरफ्तारी भी हो जानी चाहिए। निश्चित रूप से महिलाओं पर इस तरह का अभद्र टिप्पणी, मतलब तो आप, मैं तो मैं तो जब से मैंने सुना है मैं दंग हूं, मैं हैरान हूं काफ़ी तौर तौर पे कि कैसे एक मंत्री महोदय ने, एक मंत्री पद पर बैठा हुआ आदमी कैसे महिलाओं के बारे में ऐसा अभद्र टिप्पणी कर सकता है। और मैं आपको बताऊं उसका नाम, उस व्यक्ति का नाम, उस मंत्री का नाम तो सुन लीजिए, उस मंत्री महोदय का नाम क्या है। वो है बिहार सरकार के सहकारिता मंत्री सुरेश यादव। एक निजी कहीं कार्यक्रम में गए हुए थे, वहां पर माइक लेकर के भाषण के दौरान इन्होंने क्या कहा है, क्या कहा है मैं क्या बताऊं, शर्म के मारे मैं बोल नहीं पा रहा हूं, ऐसा अभद्र टिप्पणी उन्होंने किया है। उन्होंने कहा है कि बाघेश्वर धाम जो है, ये बाघेश्वर धाम जो है ना कपटी है, छली है, या और प्रकार ऐसा ही सब बात उन्होंने कहा जिसको मैं बोल भी नहीं पा रहा हूं कैमरा पर। ऐसा ऐसा धीरेन्द्र शास्त्री के बारे में उन्होंने कहा है और साथ में उन्होंने यह भी कह दिया है कि धीरेन्द्र शास्त्री के दरबार में, दिव्य दरबार में महिलाओं का झाड़ फूक करते करते उनका कपड़ा खुल जाता है, उनका कपड़ा खोल दिया जाता है। इस तरह का जो बयान है, उनका कपड़ा खुल जाना, मतलब ऐसा झाड़ फूक तंत्र मत होता है कि उनका कपड़ा खुल जाता है। इस तरह का अभद्र भाषा का प्रयोग करना किसी महिलाओं के बारे में, इस बिहार की बेटियों के बारे में, बिहार के बहुओं के बारे में, बिहार के महिलाओं के बारे में कितना अभद्र टिप्पणी यह, मुझे मुझे तो यही लगता है कि सिर्फ और सिर्फ बाघेश्वर धाम का विरोध करने का आलम इन लोगों के सर पर इतना चढ़ गया है कि ये अपनी मर्यादा को भूल गए हैं, बिहार के संस्कार को भूल गए हैं, बिहार के सिस्टम को भूल गए हैं। कैसे एक महिला के बारे में कहीं टिप्पणी किया जा सकता है कि, कि नहीं किया जा सकता है, इन सारी बातों बातों को भूल चुके हैं यहाँ के बिहार सरकार के कुछ मंत्री। और बिहार सरकार के कुछ मंत्री तो इतना हद तक पार कर जा रहे हैं कि आइए एयरपोर्ट पर मेरा सेना तैयार है। बताइए, एयरपोर्ट पर अगर कोई आ रहा है और सेना तैयार करने की धमकी, यानी कि एयरपोर्ट पर हमले करने की धमकी अगर कोई दे रहा है और अब तक वह बाहर घूम रहा है, उसकी गिरफ्तारी तक नहीं हुई है, यह अफसोस की बात है। निश्चित रूप से यह अफसोस की बात है। वह किसी भी पद पर क्यों ना हो, अगर वह किसी चीज़ पर हमला करने की बात करता है, मेरा सेना तैयार है हम देख लेंगे, इस तरह की बात करता है, तो निश्चित रूप से उन पर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए और कानून और विधि सम्मत कार्रवाई उन पर होनी चाहिए और तमाम उन लोगों पर भी कार्रवाई होनी चाहिए जो एक बड़े पद पर होने के बावजूद भी महिलाओं के बारे में इतना अभद्र टिप्पणी करते हैं। मैं मैं पूरी, पूरे मतलब बिहार की जितनी भी बहनें हैं जो महिला आयोग से संबंध रखती हैं, महिला उत्पीड़न आयोग से संबंध रखती हैं, जितने भी एनजीओ से संबंध रखती हैं, महिला संगठन से हैं, महिला सशक्ति मंत्र मंच के महिलाओं से, जितने भी महिलाएं हैं, जितने भी बहनें हैं, मैं सबसे आग्रह करना चाहता हूं कि सहकारिता मंत्री बिहार सरकार के जो हैं सुरेंद्र यादव जी, उन्होंने जो अभद्र टिप्पणी किया है महिलाओं के बारे में, अभद्र बात किया है, ये मतलब अब मैं ये जो आप नीचे देख रहे हैं ना, ये चल रहा है, ये ये पढ़ सकते हैं, इसको पढ़ सकते हैं आप लोग। ये उन्हीं का स्टेटमेंट है, किसी मैगजीन में, किसी अखबार में छपा उसका ये स्क्रीनशॉट है। उसको आप ये पढ़िए कि उन्होंने क्या बोला है, और आप खुद पढ़िए और खुद तय करिए कि उन्होंने उनका यह भाषा यह भाषा उनका संवैधानिक है या असंवैधानिक है। अगर संवैधानिक है तो उनको तो उनका तो सोच घटिया है, उनका सोच घटिया उन्हीं को मुबारक हो। अगर असंवैधानिक है तो इन पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए, मैं तमाम बिहार की बहनों पर छोड़ता हूं, तमाम महिला संगठनों पर छोड़ता हूं कि आपकी क्या प्रक्रिया है, आपकी क्या प्रतिक्रिया है। मैं देखना यही चाहता हूं। मैं साथ साथ यह भी देखना चाहता हूं कि बिहार बिहार सरकार के यह मंत्री महोदय महिलाओं से माफ़ी मांगते हैं कि नहीं मांगते हैं। भाई बागेश्वर धाम का विरोध करते हैं, बागेश्वर धाम अगर गलत हैं तो साबित करिए, उन पर कार्रवाई करवाइए, उनको जेल भेजवाइए ना भाई, जेल भेजवाइए ना अगर गलत है बागेश्वर धाम तो। धीरेन्द्र शास्त्री, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अगर गलत है तो जांच बैठाइए, गलत है तो उनको अंदर करवाइए। हद है भाई, वो आ रहे हैं अपने धर्म का प्रचार करना, धर्म की बातें करना, और सनातन में धर्म की बातें करना ये कहीं से गुनाह नहीं है। कोई भी मुस्लिम भाई होते हैं अपने इस्लाम की बात करते हैं, सिख भाई हैं जो भी गुरु नानक से लेकर के सारे चीज़ों की चर्चा करते हैं, ईसाई ईसाई जो भी हमारे ईसाई भाई हैं इस देश के, वो सभी यीशु मसीह की बात करते हैं। तो कहाँ इसमें किसी को दोष होता है, किसी को दिक्कत होता है भैया। लेकिन बागेश्वर धाम आकर के अगर सनातन की चर्चा करते हैं तो इन लोगों के मन में तो कीड़ा है कि ये सारे चीज़ स्टैंडर्ड है, कहीं से फिक्स है, ये चीज़ ऐसा कुछ नहीं है। बाघेश्वर धाम सीधे हनुमान जी के भक्त हैं और हनुमान जी की कृपा उन पर बरसती है और उन तमाम हनुमान जी से ही आग्रह करते हैं कि लोगों का भी कल्याण हो। दिव्य दरबार में लाखों की भीड़ यह साबित करती है भाई मेरे, आपकी भीड़ जो होती है वो खरीद कर रुपया पैसा दारू मीट पर लाई गई भीड़ होती है, लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री जो भीड़ उनके आसपास में दिखती है वो श्रद्धा की भीड़ होती है, वो समर्पण की भीड़ होती है, वो विश्वास की भीड़ होती है, वो सनातन की भीड़ होती है, हमारे संस्कृति की भीड़ होती है, हमारे संस्कार की भीड़ होती है। और धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पैसे से खरीद कर भीड़ नहीं लाते हैं, वहाँ तो इतने लोग पहुँच जाते हैं श्रद्धा से कि सबसे मिलना भी असंभव हो जाता है उनके लिए। यही ताकत है सनातन की, यही ताकत है अपने धर्म की, और यही ताकत है किसी के सम्मान की, संस्कार की और हमारे देश की संस्कृति की। और हमारा जो सनातन है, हम सनातन को मानते हैं, सनातन का सम्मान करते हैं। जो लोग जिस धर्म से उस धर्म का सम्मान करें निश्चित रूप से। धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने क्या कहा अखंड भारत, अगर उन्होंने अखंड भारत कहा भी है तो उनसे एक मुस्लिम भाई ने पूछा अखंड भारत में हिंदुओं हिंदुओं का हिंदू राष्ट्र हो जाएगा तो मुसलमानों का स्थान कहाँ होगा? तो धीरेन्द्र शास्त्री जी ने जो जवाब दिया वो सुन के आप दंग रह जाएंगे। धीरेन्द्र शास्त्री ने कहा कि अखंड भारत में हिंदू राष्ट्र जब भी हो, हिंदू राष्ट्र अगर भारत हो भी जाता है तो मुसलमानों का स्थान वहीं होगा जहां आज के डेट में है। कहीं से कोई दिक्कत नहीं होगी, गड़बड़ नहीं होगी भाई मेरे, कहीं से किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी निश्चित रूप से। और बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी बातें हैं, अपना अपना धर्म का सम्मान करना है। किसी, हाँ, अपना धर्म का, धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने धर्म को मजबूत करने की बात करते हैं, न कि किसी के धर्म को गाली देते हैं। तो मैं भी आग्रह करना चाहता हूं कि अपने अपने धर्म की बात करें, किसी धर्म के गाली ना दें। अगर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री बिहार के पाटलिपुत्र की ऐतिहासिक धरती पर आ रहे हैं तो उनका स्वागत आज लाखों लोगों, लाखों और करोड़ों की जनसंख्या में लोगों ने उनका स्वागत किया और स्वागत करेंगे भी। बस ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहते हैं। आप दो शब्द जरूर मंत्री महोदय के बारे में कहें कि मंत्री महोदय जी का जो ये बयान है ये सही है कि गलत है, गलत है तो कितना गलत है और क्यों उन्होंने कहा, इनको माफ़ी मांगना चाहिए कि नहीं मांगना चाहिए। सुरेंद्र यादव जी जो सहकारिता मंत्री बिहार सरकार है, इन्होंने महिलाओं के बारे में जो जो देख रहे हैं हम ना, पढ़ लीजिए ध्यान से इन्होंने क्या कहा है। और उनको इनको सार्वजनिक तौर पर आकर इनको पूरे बिहार की महिलाओं से, बहनों से माफ़ी मांगनी चाहिए, नहीं तो मंत्री पद से इस्तीफा भी दे देना चाहिए इनको। निश्चित ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। जय बिहार, बदलो बिहार।